बिस्मिल्ला ररह्मान ररहीम, मैं हूं मुहम्मद हमजा, आप सब को MKFA में खुशामदीद कहते हैं आज हम डिस्कस करने वाले हैं Fundamental Theorem of Integral Calculus बहुत important theorem है, BSE के exams में भी अक्सर आजाता है और B.S. के students के लिए बहुत important थाबत हुआ है यह theorem तो सबसे पहले हम इसके statement के बारे में बात करते हैं फिर हम इसके proof की तरफ आते हैं, यहां पर solution नहीं है यह proof लिखना है यहां पर, proof क्योंकि यह theorem है If capital F of X is a function such that its derivative capital F prime of X is equal to small f of X capital F of X हमने एक function लिया है और उस function का जो derivative है वो small f of X है जारी सी बात है हर function का जब derivative लेते हैं तो उसमें change आता है कोई तो function derivative का तो काम ही change लेके आना है तो इसका derivative लिया यह हो गया small f of X and if small f of X is continuous होने भी small f of X change होने के बाद आया अगर small f of X AB interval पर continuous है then this integral is equal to f of B minus f of A जैसे capital F of X का derivative small f of X था उसी तरह small f of X की integration capital F of X होगी और उस capital F of X में जब यह limit put करेंगे upper limit, lower limit तो यह बन जाएगे f of B minus f of A यह चीज हमने proof करनी है तो इसको proof करने के लिए मैं एक partition consider करता हूँ let p is equal to अब जिस interval के पर हमने partition बनानी है वो है AB तो A से start करेंगे A और B के between जो elements है जितने लिख सकते हम उतने लिखेंगे p is equal to A पहले element आ गया x1, x2, x3, so on, xn that is equal to B हमने A और B के between कुछ elements consider की है A और B के between वैसे तो infinite element होते है लेकिन हम सारी तो consider नहीं कर सकते तो हमने कुछ elements यहाँ पे लिख लिए कुछ इनकी मदद से sub interval बना लेंगे अब जो last element लिखा है xn हमने कहा दिया है कि यह B पे खतम हो रहा था तो last element है जी B के equal तो अब क्या करते हैं इस partition को हम इसके sub interval बनाते हैं B partition of close interval A B अब इसके sub interval बनाते हैं किसके sub interval बनाएंगे A B के sub interval क्योंकि A B की ही partition है अब एक part एक interval है इसके अंदर से जो आप interval निकालेंगे वो इसके क्या कलाएंगे sub interval कलाएंगे तो मैं यहां पर लिख रहा हूं let पहला sub interval क्या आएगा x0 से x1 तक x0 to x1 फिर x1 से x2 तक x1 से x2 अब यह जो मैंने sub interval बना रहा हूं x1 से x x0 से x1 इनके दर्मियान में भी infinite element पड़े हैं इसके दर्मियान भी infinite पड़े हैं अब के दर्मियान में ऐसे ही है x3 से x4 so on xn से पीछे कौन सा है xn-1 तो यह क्या बनेगा xn-1, xn b r the sub interval of a b यह a b के हमने sub interval बना लिए हैं अब देखें जो हमारे पास function है एक तो बात हमने statement में लिखी हुई है कि यह continuous है close interval पर इसका derivative exist करता है तो it means कि यह differentiable भी होगा अब function continuous भी है differentiable भी है तो हम इस पर mean value ठीज़रम लगा सकते हैं उसे लगराज mean value ठीज़रम भी कहते हैं यूँकि उसकी statement में था कि function continues होना चाहिए और differentiable होना चाहिए तो आईए हम लगाते है mean value ठीज़रम then by mean value ठीज़रम अब mean value ठीज़रम जो है ना हर sub interval के लिए लगाना है प्रोवर्ण इसके लिए भी इसके लिए भी so on end तक पहले हम एक general formula लेखते हैं mean value ठीज़रम का f of पहले हमने पढ़ा था f prime of c अब मैं लिखने लगा हूँ c की जगह पे कोई भी एक c की जगह पे value x i x i लिख देता हूँ यहाँ पे मैं तो हमने यहाँ पे capital f लेना है क्योंकि हम बीचे capital f function लेके चल रहे हैं उसकी बात कर रहे थे f of x जो है capital f prime of x is equal to यानि sorry f prime of x की जगह पे आएगा x i और x i के साथ आजएगा r क्योंकि हर sub interval के लिए बनाना है r की जब ए 1 put करेंगे तो पहले के लिए आजएगा 2 put करेंगे दूसरे के लिए 3 put करेंगे तीसरे के लिए इससरा so on आगे क्या आजएगा f of x r minus f of x r minus 1 over x r minus x r minus 1 यह मने क्यों लिखा है अब जो mean value छुरम था उसको याद करें तीसरे चेप्टर में पढ़ा था f of b minus f of a over b minus a b की जगह पे है x r a की जगह पे है x r minus 1 यह मने इसलिए लिखा है क्योंकि यह वाला जो a की हमारे पास formula है mean value छुरम का यह तमाम intervals के लिए इन तमाम sub intervals के लिए हम इसको use कर सकते है क्योंकि r यहाँ पे जो है न r की value 1 से शुरू हो रही है और वो जा रही है n तक r की जब यह 1 put करेंगे तो पहले के लिए आजाएगा 2 put करेंगे दूसरे के लिए आजाएगा इस तरह करके करना है हम put करते है put करने से पहले यह जो बटे में value आ रही है इसको इदर लाके multiply करने और अभी अभी हमने पढ़ा है capital f of x का derivative small f of x है तो यह भी यहाँ पर put करें f of x i r small f कर दिया मैंने क्योंके capital f का derivative भी small f था और यह वाली जो divide हो रही है इदर आके multiply हो जाएगी इस तरह से x r minus x r minus 1 is equal to f of x r minus f of x r minus 1 उदर बैसे का बैसे f of x r minus f of x r minus 1 ठीक है अब देखें यह है interval की length यानि इसकी length निकालेंगे x1 minus x0 x2 minus x1 x4 minus x3 हर sub interval की length ऐसे निकाल सकते हैं यह है तमाम के लिए यानि कि तमाम sub intervals के लिए है तो मैं इसकी जाब लिख देता हूँ h क्योंके पहले हम जो length थी ना उसको हम h के साधी note करते हैं तो मैं इसकी जाब लिख रहा हूँ h और नीचे r r लिखने का मकसद यह है कि हर interval के लिए जैसे मैंने पहले बताया is equal to f of x r minus f of x r minus 1 अब हम r की जगा पे one put करते हैं क्योंके हर interval के लिए हमने यह formula लगाना है तो अब हम हर interval के लिए इसको show करवाते हैं कि कैसे है पहले r की जगा पे one put करें f of x i y 1 h1 is equal to यह हो जाएगा capital f of x 1 minus capital f of x 0 1 minus 1 0 हो जाएगा अब two put करें f of x i 2 h2 is equal to capital f of x 2 minus capital f of 2 minus 1 यह कितना हो जाएगा one हो जाएगा capital f of x 1 अब three put करें f of x i 3 h3 is equal to capital f of x 3 minus capital f of x 2 क्योंकि 3 minus 1 2 हो जाएगा इस सारा swan चलते जाएगा हमने r n तक put करना है n टम सक जाना है तो हम यहाँ बे put करें f of x i n h n जहाँ जहाँ आ रहा है वहाँ वहाँ input कर रहा हूँ f of x n minus f of देखें यहाँ पर 2 था तो इधर 1 था 3 था इधर 2 था इधर हमेशा एक point कम रहा है तो यहाँ पर भी एक point कम आएगा यहाँ पर x n है तो यहाँ पर होगा x n minus 1 यहाँ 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 आर की जगा पर हमने एंपूट कर दिया अब यह तमाम वैल्यूस को one से लेकर enter जितनी भी वैल्यूस आपके पास आई है इन्हें एड़ कर दें एड़िंग मैं यहाँ पर simply लिख रहा हूँ एड़िंग all वैल्यूस एड़िंग और सब को एड़ कर द यह नेग्टिव कर जाएगा स्रा सौन यह आगे चलते गए f of x3 positive एक नेग्टिव आएगा कर जाएगा सारे कर जाएंगे सिवाए f of x0 के और f of xn के जो पहला function है ना इस point जो f of x0 यह भी एक दफ़ाई आएगा और f of xn भी एक दफ़ाई आएगा start वाला point पर जो function की value है और end वाले point पर जो function की value है वो सिरफ एक दफ़ाई गी इस वजासे यह दो नहीं कटेंगे बाकि सारे कट जाएंगे तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं capital f of xn यह मैं इस साइट पर लिख रहा हूं f of xn minus f of x0 बाकि दो कट गे is equal to अब यह जो values हैं यहां से यहां तक यह मैं यहां पर लिख रहा हूं f of x i यहां मैं लिख रहा हूं पहले h1 लिख देता हूं f of x i1 plus h2 f of x i2 plus h3 plus 1 hn f of x i n यहां अब जरा गोर करें यह कोई formula बन गया हमने general sum का बारे में बीचे पड़ा था उसमें हमने यही formula नहीं पड़ा था तो यह बन गया general sum जिसका हम लिख रहे थे g of p तो इसकी जगा पर लिख दें और एक और चीज़ xn equal है b के और xn है b के equal इसकी जगा पर b लिख देना है यहाँ पर put कर देते है f of x f of b xn की जगा पर b आ गया माइनस f of x0 की जगा पर a आ गया यह एक एक और is equal to यह बन गया general sum का formula इसकी जगे मैं लिख रहा हूँ g of p अब देखें इसकी right side तो आ गई है f of b minus f of a यह integral अभी भी नहीं आया general sum के अबने definition पर पढ़ा था कि अगर g of p पर limit and approaches to infinity apply करवाएं तो वो given integral आपको देता है जो भी आपके पास होगा यहाँ पर है तो हम इस side पर भी limit and approaches to infinity apply करवा देते है f of b minus f of a is equal to limit and approaches to infinity g of p अब यह क्या बन जाएगा इसका यह बन जाएगा integral जो given integral integration from a to b f of x dx और यह क्या बन जाएगा यहाँ में तो देखें n है नहीं किसी भी जगा पर यह b यह a है n होता तो limit apply होती n तो है नहीं तो limit यहाँ पर skip हो जाएगी f of b minus f of a है तो यही चीज़ हमने प्रूफ करने थी हैं अमीद करता हूँ कि आपको इस topic में से कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा अगर आप हमारी मजीद वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्स्राइब करें हमारी अपडेट्स आपको मिलती रहे और हमारे लिंक जो है आगे ज्यादा सब्स्राइब करें खुदा आफ़िस